Hello guys, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम डिस्कस करेंगे DailyDOSE सेशन में military exercise with other countries. Guys military exercise क्यों होती है, क्या रीजन है, इसको पहले मैं समझा देता हूँ, फिर मैं आपको समझाऊंगा कि किस किस नेशन के साथ कौन कौन सी मिलिट्री एक्सरसाइज होती है। तो देखिए गाइस, यहाँ पर दो कंट्री हैं, एक का नाम है एक्स, एक का नाम है वाई। आपस में ये दोनों वार करने लग जाते हैं। अब जब इन दोनों के बीच में वार होते हैं तो ऑब्वियसली जो इसके फ्रेंडली नेशन होंगे वो एक्स का साथ देंगे और जो वाई के फ्रेंडली नेशन होंगे वो वाई का साथ देंगे। ठीक है गाइस। अच्छा चलो अब मैं इसको एग्जांपल को थोड़ा और आसान बना देता हूँ। इंडिया का वार चल रहा है किसी भी कंट्री के साथ, एक्स वाई जेड लगा लो यहाँ पर, ठीक है। और इंडिया के सपोर्ट में मान के चलो यहाँ यूएस आ गया, रशिया आ गया। अब ये दोनों नेशन की जो आर्मी है वो इंडिया की आर्मी को सपोर्ट करेगी और यहाँ पर इन दोनों के बीच में अगर कोई मिलिट्री एक्सरसाइज नहीं हुई, ठीक है, तो कोऑर्डिनेशन नहीं बन पाएगा यूएस की आर्मी और इंडिया की आर्मी का, है ना। तो कोऑर्डिनेशन बनाने के लिए ये मिलिट्री एक्सरसाइज करी जाती है। या फिर आप ऐसे समझो कि सोल्जर्स को ट्रेन करा जाता है how to act, how to think and how to work together in time of conflict. जब भी जरूरत पड़ेगी तो हमें एटलीस्ट कोऑर्डिनेशन बनाने के लिए या जो कोऑपरेशन होता है उसके लिए मिलिट्री एक्सरसाइज करवाई जाती है, ठीक है। या फिर आप इसको इस तरह से भी समझ सकते हो, अभी रिसेंटली यूके उत्तराखंड जो है वहाँ पर एक नेचुरल डिजास्टर हुआ, तो हमारी जो इंडियन आर्मी है उसके लिए भी ट्रेन रहती है कि कोई भी नेचुरल डिजास्टर हो उसके लिए आ, हमारी जो इंडियन आर्मी है ये ट्रेनिंग वगैरह करती रहते हैं, ठीक है। इस तरह से भी आप समझ सकते हो। और अपॉर्चुनिटी मिलती है इस मिलिट्री एक्सरसाइज में कि आप अपने डिवाइसेस को, जो भी आपके पास वेपन्स हैं उसको किस तरह से यूज़ कर सकते हो at the time of war. तो ये मिलिट्री एक्सरसाइज का मेन मेन सा फंडा ये है। अब देखो हमारी जो मिलिट्री है उसके कमांडर इन चीफ कौन होते हैं आपको पता होना चाहिए। हमारे देश की जो प्रेसिडेंट है वो है कमांडर इन चीफ, तो प्रेसिडेंट का नाम क्या है, रामनाथ कोविंद जी। एंड आपको मैं तीनों आर्मी के जो हेड हैं वो बता देता हूँ। जो हमारी आर्मी है उसके हेड हैं, यहाँ पर लिख लीजिएगा, मनोज मुकुंद नरवाना या नरवाने, ठीक है। तो ये है हमारी आर्मी के हेड। अच्छा वाइस हेड भी आपको बता देता हूँ, वाइस जो चीफ है चांदी प्रसाद। और जो हमारी एयरफोर्स के हेड है वो भी आपको पता होना चाहिए, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ राकेश कुमार सिंह भदौरिया। और वाइस चेयरमैन कौन है, एयर वाइस हेड कौन है एयरफोर्स के, हरजीत सिंह अरोड़ा।
और साथ साथ नेवी के भी यहाँ पर लिख लीजिएगा। तो नेवी के जो चीफ हैं उनका नाम है करमवीर सिंह और वाइस जो चीफ है उनका नाम है अशोक कुमार। अच्छा, जो तीनों आर्मी को बेसिकली, या फिर आप ऐसे समझो चीफ डिफेंस जो अभी सीडीएस की पोस्ट आई है रिसेंटली, और ये कौन है फर्स्ट सीडीएस? जनरल बिपिन रावत। ये पहले आर्मी के चीफ होते थे जनरल बिपिन रावत। ठीक है गाइस, तो ये जो पोस्ट है ये आपने याद रखनी है। वैसे मैंने अपॉइंटमेंट में आपको अच्छे से डिस्कस करवाया था। और ये जो जितनी भी मिलिट्री एक्सरसाइज आज हम डिस्कस करेंगे ये जस्ट एक स्टैटिक के पॉइंट ऑफ व्यू से है। वैसे ये टॉपिक आपको करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी करना है और इसको मैं करवाऊंगा भी। लाइक ऐसे जैसे मान के चलो कि युद्ध अभ्यास 2021 में हुआ और ये कहाँ पर हुआ, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है। कब हुआ ये क्वेश्चन कभी भी नहीं आता। ठीक है, जैसे डेट वगैरह नहीं पूछी जाती, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है कि ये यूएस में हुआ, इंडिया में हुआ, और जगह भी पूछ ली जाती है कि स्पेसिफिक कौन सी जगह में हुआ। ठीक है गाइस, चलिए तो हम थोड़ी सी यहाँ पर मिलिट्री एक्सरसाइज देखेंगे जो हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो यूएस के साथ जो इंडिया की मिलिट्री एक्सरसाइज होती है उसका नाम है युद्ध अभ्यास। और यूएस के बारे में मैंने आपको कल बताया था, कैपिटल क्या है, करेंसी क्या है। कैपिटल है Washington DC, currency US dollar. और जो प्रेसिडेंट अभी अभी रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं जो बाइडन, और जो बाइडन कौन से नंबर के प्रेसिडेंट है, फोर्टी सिक्स्थ। और जो वाइस प्रेसिडेंट है वो है कमला हैरिस। कल भी मैंने आपको यहाँ पर जितने भी नेशन हमने डिस्कस किए थे, जब मैं आपको टॉपिक करवा रहा था पार्लियामेंट वाला, वहाँ पर मैंने आपको स्पेशली प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर और करेंसी कैपिटल बताया था। और ऐसे ही हम अप्रोच लेकर चलते हैं जब हम स्टेट वाइज कुछ डिस्कस करते हैं, लाइक जैसे लेक्स डिस्कस किए, डैम्स डिस्कस किए। उसका मेन पर्पस यही है कि जितने स्पेसिफिक हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। अब हमें सभी के सभी नेशंस के तो नहीं याद रखने कि प्रेसिडेंट कौन है, प्राइम मिनिस्टर कौन है। अगर आप याद कर सकते हो अच्छी बात है, लेकिन हमें एग्जाम अप्रोच के साथ चलना है और एग्जाम अप्रोच वही कहती है कि जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ हमें वही याद रहने चाहिए। ठीक है गाइस, चलिए तो उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं मालदीव के साथ हमारी जो मिलिट्री एक्सरसाइज होती है इसको क्या कहा जाता है, इक्वेरिन। और मालदीव की जो कैपिटल है वो है माले, और करेंसी है रुपया ही है, इसको रुपया लिखा जाता है ऐसे, वैसे रुपया आप याद कर सकते हो। और मालदीव के जो प्रेसिडेंट हैं इनका नाम है इब्राहिम मोहम्मद, मैं लिख देता हूँ, ये प्रेसिडेंट है मालदीव के। उसके बाद इंडोनेशिया की जो मिलिट्री एक्सरसाइज होती है हमारे इंडिया के साथ उसको कहा जाता है गरुड़ शक्ति। और जो इंडोनेशिया है इसकी कैपिटल है जकार्ता, और करेंसी इसकी भी रुपए ही है। और इसके जो हेड हैं उनका नाम है, प्रेसिडेंट बोले तो जोको विडोडो। ये एग्जाम्स में पूछा जा चुका है बहुत बार, तो ध्यान रखना कि जो इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट है उनका नाम है जोको विडोडो। उसके बाद कुरुक्षेत्रा या फिर बॉल्ड कुरुक्षेत्रा के नाम से यहाँ पर पूछा जाता है, बॉल्ड कुरुक्षेत्रा। ये एक्सरसाइज होती है सिंगापुर के साथ। अब सिंगापुर से एक क्वेश्चन आता है, अगर आप SSC रेलवे ऐसे एग्जाम्स दे चुके हो या फिर आप अगर मॉक टेस्ट दे रहे हो, जो सिंगापुर से लाइक ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बिजीएस्ट या फिर सबसे highly density densely populated city कौन सी है एशिया की, तो वो है सिंगापुर। और इंडिया की अगर पूछा जाए तो वो है दिल्ली। अच्छा, बीच में हमने एक स्किप कर दिया, हैंड इन हैंड होती है चाइना के साथ, और चाइना की जो कैपिटल है वो है बीजिंग, करेंसी है पहले युआन थी अब है रेनमिनबी, और जो प्रेसिडेंट है जिनपिंग। उसके बाद मित्र शक्ति होती है श्रीलंका के साथ, और जो श्रीलंका है इसके पीएम और प्रेसिडेंट याद रखना। एटलीस्ट हमें जो भी हमारे इंडिया के नियर अबाउट नेशंस हैं, नेबरिंग कंट्रीज हैं, इनके बारे में तो हमें डिटेल इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। PM, president, parliament, chief justice और करेंसी कैपिटल, ठीक है गाइस। तो पीएम और प्रेसिडेंट कौन है श्रीलंका के? जो प्रेसिडेंट है मैं पहले ही लिख देता हूँ, गोटाबाय राजा पक्षा, ये प्रेसिडेंट है। और जो पीएम है मैं यहाँ लिख रहा हूँ महिंदा राजापक्षा। अच्छा, जो करेंसी, करेंसी तो श्रीलंका की रुपई है, और जो कैपिटल है वो आपने याद रखनी है श्री जयवर्धनापुरा कोटे। यहाँ मैं लिख देता हूँ श्री जयवर्धन जयवर्धनेपुरा कोटे, ये कैपिटल है श्रीलंका की। उसके बाद नोमैडिक एलिफेंट होती है मंगोलिया के साथ, और शक्ति होती है फ्रांस के साथ। सूर्य किरण ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है, ये होती है नेपाल के साथ। नेपाल की जो प्रेसिडेंट है वहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है, फर्स्ट प्रेसिडेंट, और अभी रिसेंटली ही पेपर में ये क्वेश्चन आया था, और अभी भी करंट वही है बिंदिया देवी भंडारी जो पीएम है वो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं। करेंसी है रुपई है, और कैपिटल है काठमांडू। उसके बाद लेमेटाई ये सीचल्स के साथ होती है, ये इंपॉर्टेंट है याद रखना। उसके बाद चलिए कुछ नेवी एक्सरसाइज पढ़ते हैं, और नेवी एक्सरसाइज जो सबसे इंपॉर्टेंट है वही हम डिस्कस करेंगे। वरुणा जो नेवी एक्सरसाइज है वो हमारी फ्रांस के साथ होती है, कॉनकन ये यूके के साथ होती है, इंदिरा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ये रशिया के साथ होती है, एक मालाबार ये भी रिसेंटली न्यूज़ में थी 2020 में, और आपने सुना भी होगा क्वाड ग्रुप बन रहा है, इसको मैं करंट अफेयर में डिस्कस करवाऊंगा। करंट अफेयर के सेशंस भी बहुत जल्द लेकर आएंगे। पहले हम स्टैटिक के जितने टॉपिक्स हैं जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वो एक बार कवर कर लेते हैं, फिर करंट अफेयर सेशंस डिस्कस करेंगे। तो मालाबार मिलिट्री एक्सरसाइज ये यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया, अभी रिसेंटली ही जो ऑस्ट्रेलिया है इसको इसमें इंक्लूड किया गया है, ठीक है गाइस। उसके साथ इंडिया एक्स ये वैसे इकट्ठा है तो मैंने इसको अलग कर दिया कि आपको याद करने में दिक्कत ना हो। तो ये होती है यूएस के साथ, सिम्बेक्स है ये सिंगापुर के साथ, और आईबीएस यहाँ पर देखो इंडिया, ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका और ये अमर, ऐसे याद कर सकते हो आईबीएस अमर, ये होती है ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका और इंडिया, ये तीनों मिलकर इस मिलिट्री एक्सरसाइज को करते हैं। उसके बाद स्लाइनेक्स होती है श्रीलंका के साथ, सिम्बेक्स सिंगापुर, स्लाइनेक्स श्रीलंका, और दोस्ती होती है श्रीलंका, मालदीव, इंडिया। उसके बाद जिमेक्स है ये जापान के साथ होती है, कोमोडो ये इंडोनेशिया के साथ होती है। उसके बाद नसीम अल बहार ये ओमान के साथ होती है, shade Japan, China, India and कॉर्पेट ये बहुत, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये थाईलैंड के साथ होती है। और एक मिलान है ये 14 कंट्रीज़ के साथ होती है, जैसे ऑस्ट्रेलिया, श्रीलंका, कीनिया। लेकिन यहाँ पर करंट कंट्रीज़ आपको नहीं याद रखनी, इससे जो क्वेश्चन आता है वो करंट अफेयर ओरिएंटेड आता है कि जो मिलान एक्सरसाइज है ये कहाँ पर कंडक्ट करवाई जा रही है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस में आपको कंट्रीज़ के नाम नहीं याद रखने। उसके बाद एयरफोर्स की देखते हैं, डेजर्ट ईगल ये यूएई के साथ होती है और गरुड़ होती है फ्रांस के साथ। रेड फ्लैग यूएस, ये गरुड़ बहुत इंपॉर्टेंट है, रेड फ्लैग भी इंपॉर्टेंट है, ये यूएस के साथ होती है। और एक इंदिरा, तो ये कंफ्यूज मत होना, यहाँ पर हमने इंदिरा पढ़ा था, ये नेवी एक्सरसाइज है। और अगर आपसे अवीवा इंदिरा पूछा जाए तो ये एयरफोर्स एक्सरसाइज है, होती रशिया के साथ ही है। उसके बाद इंद्रधनुष या रेनबो एक्सरसाइज ये यूके के साथ, ये भी बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। उसके बाद ईस्टर्न ब्रिज ओमान के साथ, सियाम भारत थाईलैंड के साथ, और ये चांग थांग ये मिलिट्री एक्सरसाइज होती है हमारी चाइना के साथ, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जितनी मिलिट्री एक्सरसाइज मैंने आज आपको इस सेशन में करवाई है उतनी ही आपको याद रखनी है। और प्लीज़ इस पीडीएफ में आप खुद से लिखना कि यूएई के प्रेसिडेंट कौन हैं, फ्रांस के प्रेसिडेंट कौन हैं, जैसे फ्रांस के एम्यूल मैक्रोन हैं। तो ये आपको टिप्स पे आने चाहिए। जो हमारे फ्रेंडली नेशन है, जहाँ पर हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर जाते हैं या जहाँ पर कोई कॉन्फ्रेंस होती है, लाइक जैसे जी ट्वेंटी की अभी रिसेंटली जो मीटिंग हुई थी वो अरेबियन नेशंस में हुई थी, और ब्रिक्स के जो सबमिट होनी है वो हमारे भारत में होनी है। तो ऐसे जो क्वेश्चंस होते हैं ना, जैसे मान के चलिए कि कोई भी सबमिट अगर हमारे भारत में हो रही है तो कोई भी अगर नेशन के प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर अगर हमारे भारत में आ रहे हैं तो वो ऑब्वियसली आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Thank you so much. PDF मिलेगी आपको हमारे Telegram Channel पर, और डाउनलोड करने से पहले Telegram Channel को ज्वाइन जरूर कीजिएगा। Thank you so much.